नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। दोस्तों, आप अपने फेवरेट सीरियल को हर सैटरडे संडे बहुत ज़्यादा मिस कर रहे होंगे, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ऐसी खबर जिससे आपके मन को थोड़ा सा संतुष्टि ज़रूर मिलेगी। तो चलिए आपको पूरी डिटेल बताते हैं, लेकिन अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, जैसा कि आपने सीज़न वन का लास्ट एपिसोड देखा था, जहां पर रक्षित और दृष्टि अपने बच्चों को बचाने के लिए साचनी और कालदेव का सामना करती हैं, जहां पर रक्षित कालदेव यानी अपने नाना को मार देता है और उनके मरने के बाद दृष्टि अपने बच्चों को बचाने के लिए साचनी से युद्ध करती है, लेकिन वो साचनी का सामना नहीं कर पा रही होती है। तभी शिव जी की तीसरी नेत्र खुलती है और उसकी वजह से साचनी का अंत हो जाता है। अब साचनी के अंत के साथ जो रत्न होते हैं वो शिव जी के अंदर चले जाते हैं और दृष्टि दिव्या सोचती हैं कि रत्न अपनी सही जगह पर पहुंच जाता है, लेकिन तभी दिखाया गया कि दृष्टि के बच्चों में दृष्टि और दिव्या की शक्तियां आ जाती हैं। एक के अंदर फ्यूचर देखने की शक्ति आ जाती है, वहीं दूसरी बच्ची के अंदर फ्यूचर बदलने की शक्ति आ जाती है। लेकिन इस बात से दृष्टि और दिव्या दोनों ही अनजान होते हैं। शो के आने वाले सीज़न में आप देखोगे जहां पर कहानी की शुरुआत होगी दृष्टि की बच्चियों से, जो कि बड़ी होती हुई शो में नज़र आएंगी। साथ ही आपको दिव्या के भी बच्चे शो में दिखाई दे सकते हैं। वैसे अगर सोर्सेस की माने तो हो सकता है अद्विक महाजन इस शो में आपको नज़र नहीं आएंगे, लेकिन दृष्टि और दिव्या के नज़र आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। वहीं अगर हम बात करें शो की शूटिंग कब से शुरू होगी और शो कब से दिखाया जाएगा, तो फिलहाल अभी ऐसा कुछ नहीं हो सकता। आपको भी पता अभी lockdown चल रहा है, लेकिन हाँ, lockdown के बाद मेकर्स इस पर ज़रूर विचार करेंगे, क्योंकि आप देख रहे हो lockdown की वजह से सारे शोज़ बंद पड़े हैं और जब सभी शोज़ स्टार्ट होंगे तो सभी में कहानियों में ज़रूर बदलाव होगा और काफ़ी शोज़ ऑफ एयर भी होंगे और ऐसे में ये शो को ऑन एयर करना मेकर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। तो जो भी इसके बारे में फैसला आएगा lockdown के बाद ही आएगा कि कब से इसकी शूटिंग स्टार्ट होगी, लेकिन हाँ, ये शो स्टार्ट होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। आप कितना ज़्यादा खुश हो इस बात को लेकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। साथ ही अपने फेवरेट करेक्टर का नाम भी मेंशन कीजिएगा। मैं आपके कमेंट को अगले वीडियो में ज़रूर लूँगी। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.